हलो दोस्तो नमस्कार सभी लोगों का और हम ये कहना चाह रहे हैं सुनीता ब्लोग चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है और आप सब लोग देख रहे हैं कि अपने यूपी में या कहीं भी इतना बच्चा चोरी का जो चल रहा है उसके लिए आप सब लोग सतर्क हो गए थे और भाई यहां पर आके बच्चे को डरवाया किसी ने कि सच में वो था अब ये तो हमें नहीं मालूम था लेकिन जो है हमारा तो जी बहुत डर गया घबड़ा हम इतना गए कि समलोग पूछा नहीं जा सकता है कि कितना हम घबड़ाए हैं और आप सब लोगों सम यही कह रहे हैं कि भाई आप सब लोग सस्क्र हो ये घबड़ जमाना बहुत बुरा पाप वाला आ गया है बिंदहाड़े आदम किसी को कईद कर ले रहा है वो मार दे रहा है इससे बहुत खराब काम हो रहा है किसको नहीं पता है ये हवा किसके कान में नहीं जा रही है सब बन रहा है इसलिए हम सब लोग यहीं बोले हैं कि आप सब लोग स्कूल बच्चा जाता है छोड़ने जाओ और लेके आओ भली भाई एक रोटी खाते हो उसलिजगा पराधी खालो अगर बच्चा नहीं है अपने पास तो अपनी जीवन बेकार है समझे रहे मारी बात का त वसि опредढल उन पर दोदोट सब यहीं है और यहीं बहुत है कोई धन के लिए प्रसान है कोई अवलाद के लिए परेशांे तो जिसके पास धन भरा हुआ है अवलादें नहीं है वो द्बं किस काम का है आप सब लोग बताईए बताईए और थोड़ा धान से देखे गा हमारा वीडियो जो है कि हम क्या बोल रहे हैं आप लोग समझदार हो समझ जाओगे हम क्या बोल रहे हैं लेकिन भाई ये सब कुछ जो चल रहा है बहुत गलत है बहुत बेकार है लेकिन इसमें क्या माना जा सकता कि कुछ सच है तो कुछ जोटा है कुछ लोग दुस्मन है जो दुस अपने बच्चों को खुद सेप्टी में रहो और भाई हम तो अपनी सेप्टी कैसे करते हैं यह हमारी जोपड़ी देख रहे हैं आप टूटी-फूटी है लेकिन फिर भी भगवान का सुक्र है आप सब लोगां का असिरवाद है तो कहीं कुछ नहीं हो सकता है बस सबसे बड लोगों को बताना चाह रहे थे मेरे वीडियो को देखना सुरू से लाट तक लाइक कमेंट से करिएगा अच्छा लगेगा तो बस सबी लोगों से यहीं हमारा कहने का मतलब है तब तक के लिए सब लोगों से दन्यवाद तू रहा तो Prinzip तो को लोगों है छिर वे मेरे वे नहीं हो ँटो है यहाद बन्हा हुए हो से लोगों और धो तक के लो यह जहाब शोप min